Hello everyone, welcome to the channel Current Affairs by Ravi. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे GK GS का प्रैक्टिस सेट, यानी कि GK GS का प्रैक्टिस सेट नंबर टू आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये पूरी वीडियो आपके सभी exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाली है। यदि आप किसी भी exam की तैयारी करते हो, जैसे कि आप किसी भी स्टेट के exam की प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर आप पुलिस की, Railway की, डिफेंस की, एसएससी की, या फिर किसी भी exam की आप तैयारी कर रहे हो जिसमें GK GS का सेक्शन पूछा जाता है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है, क्योंकि इसमें हम top most hundred question discuss करने वाले हैं जीके और जीएस के, जहाँ पर इंक्लूड होगा आपका history, polity, geography, economic science, static GK, computer और साथ ही में स्पोर्ट्स के क्वेश्चंस को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूंगी जिनके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो को। और आज की हमारे वीडियो का पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, अगर हम बात करें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, तो इसका मुख्यालय आपसे पूछा गया है, तो ये स्थित है नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक संवैधानिक संगठन है और इसका गठन जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 के अधीन सितंबर 1974 में किया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम सन 1981 के अधीन भी शक्तियाँ और कुछ कार्य सौंपे गए हैं। और अगर हम बात करें इसका मुख्यालय, तो जैसे कि मैंने आप सभी को बताया है, ये स्थित है कहाँ पर? नई दिल्ली में। तो देखिए, कोई भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है तो उसके जो हेडक्वार्टर है वो अक्सर एग्जाम्स में पूछ लेते हैं। जैसे कि आपका सीबीआई का हेडक्वार्टर आपसे पूछ लेंगे, या फिर आपसे पूछेंगे एनएसजी का हेडक्वार्टर कहाँ है, सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई थी, ऐसे ही कोई भी इंस्टीट्यूट हो आपका, उस सभी के हेडक्वार्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आज हमने सबसे पहला क्वेश्चन डिस्कस किया केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का, तो इसका जो मुख्यालय है वो आपको देखने के मिलेगा नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय पोषण संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, अगर हम बात करें राष्ट्रीय पोषण संस्थान तो ये स्थित है आपका हैदराबाद में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए, ये क्वेश्चन सबसे पहले इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा कि जितने भी हेडक्वार्टर हैं वो मोस्टली आपको देखने के लिए मिलेंगे हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में, लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में ना होकर कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में। क्योंकि जब आप सुनते हो राष्ट्रीय पोषण संस्थान तो आपके माइंड में अगर किसी को नहीं पता होगा तो वो क्लिक करेगा कि हाँ शायद ये नई दिल्ली में हो सकता है, लेकिन आप गलत हैं, ये नई दिल्ली में नहीं बल्कि कहाँ है, ये है आपका हैदराबाद में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
तो देखिए राष्ट्रीय पोषण संस्थान की अगर हम बात करें तो एक भारतीय सार्वजनिक स्वास्थ्य जैव प्रौद्योगिकी और अनुवास अनुसंधान केंद्र है जो कि कहाँ पर स्थित है? ये आपका हैदराबाद में स्थित है। अगर हम बात करें इसकी स्थापना तो सन उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी। तो ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय पोषण संस्थान ये है आपका हैदराबाद में। इससे पहले हमने डिस्कस किया था क्या, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, जिसका मुख्यालय आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पर, नई दिल्ली में। फिर है किस आंदोलन के दौरान ऑपरेशन ज़ीरो आर ये शुरू किया गया था या फिर चलाया गया था? तो देखिए ऑपरेशन ज़ीरो आर की बात करें तो ये चलाया गया था जब देश में भारत छोड़ो आंदोलन की प्रक्रिया ये शुरू हुई थी, उसी दौरान पे इस आंदोलन को या फिर आपके इस ऑपरेशन को चलाया गया था जिसका नाम था ऑपरेशन ज़ीरो आर। अब इसमें हुआ क्या था तो देखिए हम जान लेते हैं थोड़ा इसके बारे में। तो देखिए अगर हम बात करें भारत छोड़ो आंदोलन की, सबसे पहले आपको इसका ईयर ध्यान रखना है, सन 1942 की ये बात है। इसी दौरान महात्मा गांधी जी ने करो या मरो, भारत छोड़ो ये सभी आंदोलन में नारे दिए थे, जो अक्सर एग्जाम्स में पूछते हैं कि करो या मरो का नारा किसने दिया, यानी कि डू और डाई का नारा किसने दिया, ये महात्मा गांधी जी ने दिया था। किसके दौरान? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। तो जब भारत छोड़ो आंदोलन ये चल रहा था उस समय क्या हुआ था, तो उस समय क्या हुआ था कि जो ब्रिटिशर्स थे वो कुछ भारतीय नेताओं को रात में उठा रहे थे, मतलब उठा के उनको जेल में बंद कर रहे थे। तो इस समय जो था वो रात को था, मतलब 12 बजे के बाद में। तो इसी दौरान इस पीरियड को कहा गया यहाँ पर क्या, ऑपरेशन शून्य काल। तो ध्यान रखिएगा, मतलब बेसिकली आप ये कह सकते हो कि शून्य काल यहाँ पर टाइम दिया गया है जिसके दौरान में ब्रिटिशर्स ने भारतीय नेताओं को जेल में बंद किया था जो कि इस आंदोलन में पार्टिसिपेट कर रहे थे। बस इतना आपको ध्यान रखना है। कब चला था? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान में। अगर हम जाने भारत छोड़ो आंदोलन की तो इसको अगस्त आंदोलन के नाम से भी जानते हैं और इसमें गांधी जी ने करो या मरो जैसे कि डू और डाई, भारत छोड़ो, इन सभी नारों को यहाँ पर दिया था। यह एक शांतिपूर्वक अहिंसक आंदोलन था जिसका उद्देश्य अंग्रेजों से भारत को स्वतंत्रता देने का आग्रह करना था। इस दौरान अगर हम बात करें ब्रिटिशर्स के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए ऑपरेशन शून्य काल की शुरुआत यहाँ पर की गई थी। तो ध्यान रहेगा ऑपरेशन शून्य काल ये आपका किससे संबंधित है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो नेता थे उनको गिरफ्तार करने के संबंध से है ऑपरेशन ज़ीरो आर. फिर अगला क्वेश्चन है आपका, वन संरक्षण अधिनियम ये कब पारित किया गया? तो देखिए अगर हम बात करें वन संरक्षण अधिनियम तो ये पारित किया गया था साल 1980 में। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए भारत में वन संरक्षण अधिनियम ये हुआ था 25 अक्टूबर 1980 को लागू और भारत में वनों की कटाई को नियंत्रित करने के लिए वन संरक्षण अधिनियम को प्रख्यापित यहाँ पर किया गया था। वन संरक्षण अधिनियम वनों के संरक्षण को उनके वनस्पतियों, जीवों और अन्य विविध पारिस्थितिकी घटकों के साथ में सुनिश्चित करता है। तो आपको ध्यान रखना है भारत में वन संरक्षण अधिनियम ये आया था साल 1980 में, यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट।
अगला क्वेश्चन है, बहिष्कृत भारत नामक पुस्तक का प्रकाशन किसने किया था? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पुस्तक है, डबल मार्क आपको करना है, तो ध्यान रखिएगा। बहिष्कृत भारत नामक जो पुस्तक है इसका प्रकाशन ये किया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने, तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अगर हम जानें डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के बारे में तो उन्होंने कई सारी पत्रिकाएं ये सब लॉन्च की, तो उसी में एक पत्रिका यहाँ पर आती है जिसका नाम है बहिष्कृत भारत, जो कि साल 1927 में इन्होंने लॉन्च की थी। अगर हम बात करें बी आर अंबेडकर जी की तो इन्हें भारत के संविधान के पिता के रूप में हम जानते हैं, यानी कि जो भारतीय संविधान है उसके फादर ये कहे जाते हैं कौन? ये कहे जाते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी। इसी के साथ साथ जो हमारी संविधान बनाने में जो सभा हमारी बनी थी, यानी कि जो कैबिनेट बनी थी, इससे पहले जो हमारी असेंबली बनी थी तो उसमें अलग अलग कमेटियां बनी थी। तो उसमें एक कमेटी थी आपकी प्रारूप समिति, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के नाम से। तो ड्राफ्टिंग कमेटी के जो हेड थे वो भी कौन थे? तो वो भी थे आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी। तो ये भी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम्स में पूछ लेते हैं कि भारत संविधान के जनक कौन है, इसके अलावा कि जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो इन सभी क्वेश्चंस को भी आपको ध्यान रखना है। ये सब कौन थे? ये थे आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी। और साथ ही में इन्होंने इस पुस्तक को प्रकाशित किया जिसका नाम है बहिष्कृत भारत, तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? Doctor B R Ambedkar ji. तो देखिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की बात करें तो 14 अप्रैल को हम इनकी जयंती मनाते हैं, ये भी एग्जाम्स में पूछ लेते हैं। तो एक समाज सुधारक, विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, लेखक, बहुभाषाविद, यानी कि कई सारी भाषाओं का इन्हें ज्ञान था, और ये एक बहुत अच्छे वक्ता थे, विद्वान थे, और साथ ही में ये एक धर्म तुलनात्मक धर्मों के विचारक थे, यानी काफ़ी महान ये पर्सनैलिटी थी। इनकी मुख्य पत्रिकाओं की अगर हम बात करें तो हमने अभी डिस्कस किया बहिष्कृत भारत को, जो कि प्रकाशित हुई थी साल 1927 में। उससे पहले हुई थी मूक नायक, जो कि हुई थी साल 1920 में। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आधुनिक भारत का निर्माता ये किसे कहा जाता है? तो देखिए आधुनिक भारत के निर्माता की बात करें तो ये कहते हैं किसको? ये कहते हैं राजा राम मोहन राय को। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए 1815 में अगर हम बात करें राजा राम मोहन राय जी ने, इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना यहाँ पर की थी, जो बेसिकली बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों के लिए ये इसकी स्थापना उन्होंने की थी। उसके बाद अगर हम बात करें राजा राम मोहन राय को तो इन्हें आधुनिक भारत के पिता, भारतीय पुनर्जागरण के पिता और साथ ही में अतीत और भविष्य के पुल के जैसे उपनामों से यहाँ पर जाना जाता है। तो ध्यान रखिएगा आधुनिक भारत का निर्माता ये कहते हैं किसको? ये कहते हैं राम राजा राम मोहन रॉय को।
फिर आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में क्या लिया गया है? तो देखिए आयरलैंड की अगर हम बात करें तो हमारे संविधान में आयरलैंड से ये लिए गए हैं राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं डीपीएसपी, यानी कि directive principle of state policy. तो ये हमने कहाँ से लिए हैं? तो ये लिए हैं हमने आयरलैंड के संविधान से। अगर हम बात करें किसकी, डीपीएसपी की, तो ये हमारे देश के संविधान के पार्ट नंबर फोर में आपको देखने के लिए मिलेंगे और इनके जो आर्टिकल हैं वो है आपके छत्तीस से लेकर इक्यावन के बीच में। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है राजा के, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं डीपीएसपी, जो कि संविधान के भाग चार में है और अनुच्छेद है छत्तीस से इक्यावन। ये कहाँ से लिए हैं? तो ये लिए हैं कहाँ से? आयरलैंड के संविधान से। फिर है सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय ये किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? तो देखिए सती प्रथा को अगर हम बात करें बैन करने की, तो ये किसको प्राप्त है? ये प्राप्त है बेंटिक को। देखिए काफ़ी सारे वायसराय हैं, काफ़ी सारे गवर्नर जनरल हैं, सभी के नाम, सभी के कार्य, ये तो याद करना थोड़ा टिपिकल हो जाता है, लेकिन कुछ निमोनिक्स, कुछ ट्रिक्स अगर आप बनाओगे तो ये ये काम भी आपका काफ़ी आसान हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमने बात की किसकी? सती प्रथा की। तो आपको कैसे याद रखना है, सती प्रथा को क्या किया है? सती प्रथा को किया है बैन। अब बैन से बनेगा बेंटिक, तो यानी कि सती प्रथा को यहाँ पर जो बैन करने का श्रेय जाता है वो जाता है किसको? लॉर्ड विलियम बेंटिक को। तो ऑप्शन नंबर बी आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए सती प्रथा को अट्ठारह सौ उनतीस में विनियमन सेवनटीन या फिर बंगाल सती विनियमन के तहत अवैध बना दिया गया और जिसे तत्कालीन यानी कि उस समय के जो गवर्नर थे, governor general Lord William Bentinck के द्वारा पारित किया गया। अगर हम बात करें सती प्रथा की तो इसमें क्या होता था कि ये संस्कृति थी हिंदू में, मतलब हिंदुओं में एक संस्कृति थी या फिर आपका एक प्रथा थी जिसके तहत जो एक विधवा थी वो अपने पति के अंतिम संस्कार की चिता पर खुद को जला लेती थी। यानी कि अगर कोई कपल है उसमें से अगर किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो पहले के ज़माने में क्या होता था कि जो लेडी हुआ करती थी, जो उनकी वाइफ हुआ करती थी, वो अपने पति के साथ में खुद को जिंदा जला लेती थी उसी अग्नि में। तो ये थी आपकी क्या, ये थी आपकी सती प्रथा। फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ये कब हुई थी? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो इसकी स्थापना ये हुई थी साल अट्ठारह सौ पिचासी में, that is option number A आप इसका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए अगर हम बात करें आईएनसी की तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो डे आता है वो आता है अट्ठाईस दिसंबर अट्ठारह सौ पिचासी का, जिस दिन स्थापना हुई थी किसकी, आईएनसी की, पहला सेशन भी हुआ था। तो ध्यान रखिएगा 1885 में इसकी स्थापना यहाँ पर की गई थी बॉम्बे में, और इसकी स्थापना की थी किसने, ये की थी एओ ह्यूम ने। एओ ह्यूम की अगर हम बात करें पूरा नाम तो ये था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की यहाँ पर स्थापना की थी। कहाँ पर की थी? तो गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी स्थापना यहाँ पर की गई थी और स्टार्टिंग में बहत्तर प्रतिनिधियों ने यहाँ पर भाग लिया था। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे।
फिर अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? तो अभिनव भारत की बात करें, इसके संस्थापक ये थे V D Savarkar, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे, क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा आपसे अगर आया तो कि अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे, तो आपको ध्यान रखना है इनका नाम था वी डी सावरकर। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया बायोगैस संयंत्र में होती है? तो देखिए बायोगैस संयंत्र की बात करें तो उसमें जो प्रक्रिया होती है उसको कहा जाता है किण्वन, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए बायोगैस संयंत्र में किण्वन प्रक्रिया होती है जिसके तहत कुछ विशेष प्रकार के बैक्टीरिया जैविक कचरे को उपयोगी बायोगैस में बदल देते हैं और मीथेन गैस यहाँ पर जो होती है वो एक बायोगैस का मुख्य घटक है। तो ये भी आप इसमें ध्यान रख सकते हैं। मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? तो ये होता है सी एच फोर। तो ये भी कई बार पूछ लेते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये एक बायोगैस का मुख्य यहाँ पर घटक है। फिर है, एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो देखिए आपने बचपन में पीरियोडिक टेबल यानी कि आवर्त सारणी को ज़रूर पढ़ा होगा, तो उसमें आपने देखा होगा कि जब भी हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं पीरियोडिक टेबल में, यानी कि जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन है, फिर लिथियम है, फिर सोडियम है, इस तरीके से जब आप नीचे आते हो तो साइज़ में क्या फ़र्क पड़ता है? तो आपको मैं पहले बता देती हूँ कि जो साइज़ है वो यहाँ पर बढ़ता रहता है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अब ये बढ़ता कैसे उसको भी हम जान लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसकी डिटेल थोड़ी हम जान लेते हैं कि समूह में नीचे की ओर आने पर परमाणु का जो आकार है वो बढ़ता है। ऐसा इसलिए होता है कि जैसे जैसे हम समूह में नीचे की ओर आते हैं तो जो नंबर ऑफ शेल्स हैं या फिर आपके जो कक्षा है वो बढ़ती रहती हैं, और जैसे जैसे कक्षा बढ़ेंगी तो वैसे वैसे जो है आपके परमाणु का जो साइज़ है, एटम का जो साइज़ है वो भी इंक्रीज़ होता चला जाएगा। अब एक एग्जाम्पल के तौर पर हम यहाँ पर समझते हैं, तो हम एग्जाम्पल लेते हैं किस चीज़ का, हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं लिथियम और सोडियम का, ठीक है। अब लिथियम का नंबर है यहाँ पर कौन सा, ये है आपका थर्ड नंबर पर आता है और ये आता है आपका ग्यारह नंबर पर। जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो ये आएगा कितना, दो और एक, और इसको हम लिख सकते हैं दो आठ और एक। अब जब हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, बीच में आपका न्यूक्लियस हो जाएगा, इसके बाहर जो शेल होंगी तो सबसे पहले दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर फिल होंगे और उसके बाहर वाली शेल में आपका एक इलेक्ट्रॉन फिल होगा। वहीं अगर हम सोडियम की बात करें तो बीच में न्यूक्लियस होगा, उसके बाहर आपके दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे और उसके बाहर आपके आठ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, one two three four five six seven eight, ठीक है, ये आपके आठ हो गए। और उसके बाहर एक और कक्षा होगी जहाँ पर आपका ये बाहर वाला इलेक्ट्रॉन होगा जो कि आपका एक होगा। अब आप खुद ही देख सकते हो कि यहाँ पर दो शेल्स थी, यहाँ पर तीन शेल्स थी। जैसे ही आप इससे नीचे आओगे फिर चार सेल हो जाएंगी, उससे आगे पांच सेल हो जाएंगी। तो इस तरीके से जो आकार है वो बढ़ता रहता है। तो आपको ध्यान रखना है जैसे ही आप परमाणु के आकार को बढ़ाना चाहती हैं तो आपको क्या करना है कि आपको ऊपर से नीचे की ओर आना है पीरियोडिक टेबल में, तो आपको परमाणु का जो साइज़ है वो बढ़ता हुआ यहाँ पर नज़र आएगा। तो ध्यान रहेगा ऑप्शन नंबर सी आपको इसमें ध्यान रखना है।
फिर दाब का वी में सूत्र क्या होता है? वी में सूत्र की बात करें, डायमेंशनल फॉर्मूले की यहाँ पर बात की गई है और अक्सर एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आजकल पूछे जाने लगे हैं। अगर आपको किसी भी फॉर्मूला, किसी भी चीज़ का फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप आसानी से इन सभी को निकाल सकते हैं। आप कैसे निकाल सकते हैं वो हम जानेंगे। तो देखिए दाब की बात करें यानी कि प्रेशर की, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो इसका फॉर्मूला होता है pressure is equal to force upon area. और फोर्स को हम फर्दर क्या लिख सकते हैं? तो हम इसको लिख सकते हैं मास इंटू एसेलरेशन, और नीचे आपका क्या आएगा? ये आएगा आपका एरिया। अब एरिया को हम किस में मापते हैं? मीटर में मापते हैं। और एरिया एक तरीके से क्या है, वो आपकी लेंथ होती है। तो जब भी लेंथ का कुछ भी सिस्टम हो तो हम उसको एल में मापेंगे, टाइम का कुछ भी हो तो उसको हम टी लिखेंगे, और अगर मास वगैरह कुछ होता है तो हम उसको एम लिखेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर आया क्या, यहाँ पर है आपका एरिया यानी कि मीटर यानी कि डिस्टेंस, तो हम इसको लिखेंगे क्या, एल का स्क्वायर नीचे की ओर। ये ब्रैकेट्स आपको लगाने हैं। इसके ऊपर अगर हम बात करें, एम यहाँ पर है मास, तो मास को हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट कर देंगे, और ए है आपका एसेलरेशन। एसेलरेशन मतलब इसकी यूनिट क्या होती है, ये होती है मीटर पर सेकंड। तो मीटर पर सेकंड को आप कैसे लिखोगे, नीचे आप ऊपर आप लिखोगे एल और नीचे आप लिखोगे टी स्क्वायर। अब एक एल से आपका एक एल यहाँ पर कैंसिल आउट हुआ तो M L minus one T minus two, ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वह समुद्री सीमा जहाँ तापमान तेजी से कम होता है उसे क्या कहते हैं? तो उस समुद्री सीखा, सीमा को हम कहते हैं थर्मोकलाइन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे, यानी कि थर्मोक्लाइन वो सीमा क्षेत्र होता है जहाँ पर जो तापमान है वो तेज़ी से कम होता है और इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं थर्मोक्लाइन। तो पानी की कुल मात्रा का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग जो है वो गहरे समुद्र में थर्मोक्लाइन में नीचे पाया जाता है और इस क्षेत्र में तापमान जो है वो लगभग ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, थर्मोक्लाइन वो रेखा है, वो एरिया है जहाँ से आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, अचानक से जो तापमान है वो नीचे से गिरता हुआ आपको दिखेगा। फिर है बेसल मापदंड, जिसको हम बेसल नॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं, इनका संबंध किससे है? तो इनका संबंध है आपका बैंकिंग सेक्टर से, यानी कि बैंकिंग क्षेत्र से। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अब ये बेसल मापदंड क्या है? तो देखिए एक बेसल समिति थी, उसने ही साल 1974 में इनकी स्थापना की थी और ये समिति विभिन्न बैंकिंग पर्यवेक्षी मामलों के संबंध में मानक निर्धारित करती है और इन मानकों का मुख्य उद्देश्य दुनिया भर में बैंकिंग नियमों का समन्वय सुनिश्चित करना है। तो आपको ध्यान रखना है, बेसल नॉर्म्स की शुरुआत ये हुई थी साल 1974 में और ये आ, किसकी सिफारिश या फिर आप कहें किस किसने की थी, तो एक बेसल समिति थी, उसी ने ही इसकी स्थापना यहाँ पर की थी।
फिर इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग ये किसने किया था? तो इंग्लिश में पहली बार जो औद्योगिक क्रांति यानी कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का जो ये शब्द है ये पहली बार इस्तेमाल ये किया था अर्नोल्ड टॉयनबी ने। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो अर्नोल्ड टॉयनबी की एक पुस्तक है जिसका नाम है lectures on the industrial revolution in England. तो इसी में इन्होंने सबसे पहले जिक्र किया है किस चीज़ का, ये क्या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का जिक्र यहाँ पर सबसे पहले किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है ये है अर्नोल्ड टॉयनबी। फिर है निम्न में से कौन सा मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है? तो देखिए अगर हम बात करें फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार की, तो पांच आपको ऐसे मौलिक अधिकार देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि एक्सक्लूसिवली सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिकों के लिए अवेलेबल हैं, जो कि है आपका article number 15, article number 16, article number 19, article number 29 और आर्टिकल नंबर 30। यानी कि पांच ऐसे आर्टिकल हैं जो सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिकों को ही प्राप्त हैं। अब आपने ऑप्शन देखा होगा तो आर्टिकल 15 ये आपका सही हो जाएगा, आर्टिकल 16 ये भी आपका सही हो जाएगा और आर्टिकल 19 ये भी आपका सही हो जाएगा, यानी कि उपयुक्त सभी इसका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकती है? तो देखिए धन विधेयक को अधिकतम राज्यसभा अपने पास मात्र 14 दिन के लिए रोक सकती है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए राज्यसभा केवल 14 दिनों की अधिकतम अवधि के लिए ही धन विधेयक को रोक सकती है और धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, राज्यसभा में इसको हम प्रस्तुत नहीं कर सकते हैं। और ये केवल और केवल राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही मंत्री द्वारा पेश किया जाता है, ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्न कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो कथन है वो यहाँ पर गलत है। तो पहला है राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल ये 5 वर्ष का होता है, तो ये आपका बिल्कुल गलत है। फिर राज्यसभा सदस्यों के लिए कम से कम 35 वर्ष की आयु यहाँ पर होनी चाहिए, तो ये भी गलत है। यहाँ पर होनी चाहिए 30 वर्ष की आयु, ये होना चाहिए आपका 6 वर्ष का कार्यकाल। और यहाँ पर तीसरा ऑप्शन है कि राज्यसभा स्थायी सदन है, जो कि बिल्कुल बात सही है, लेकिन इसके एक चौथाई सदस्य प्रति 2 वर्ष के बाद मुक्त हो जाते हैं, बल्कि एक चौथाई नहीं, ये होते हैं एक तिहाई। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी गलत हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस मुगल शासक के शासनकाल के स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा जाता है? तो देखिए अगर हम बात करें मुगलों में शाहजहाँ की, तो शाहजहाँ का जो टाइम पीरियड है वो स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने अपने टाइम पर काफ़ी सारे स्टैचूज़, काफ़ी सारी बिल्डिंग्स, काफ़ी सारी इमारतें, कई सारे टेम्पल्स का निर्माण इन्होंने करवाया था। तो इसीलिए इनको हम कहते हैं कि इनका शासनकाल जो है वो स्थापत्य कला के लिए काफ़ी फेमस है। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें आपको ध्यान रखना है।
तो देखिए, शाहजहां के शासनकाल में मुगल स्थापत्य कला अपनी चरम सीमा पर था और उन्होंने <clears throat> उसका जो काल है वो विद्वानों द्वारा मुगल स्थापत्य कला का स्वर्णिम काल ये कहकर संबोधित किया गया है। अगर हम बात करें शाहजहां की तो उन्होंने कई सारी नवीन इमारतों के अलावा आगरा और लाहौर के किलों में अकबर के द्वारा बनाई गई कई इमारतों को तुड़वाकर नवीन इमारतें भी बनवाई थी। साथ ही में आगरा में दीवाने आम, दीवाने खास, शीश महल, शाहबुर्ज, खास महल, अंगूरी बाग, नगीना मस्जिद और मोती मस्जिद, इन सभी का निर्माण भी किसने करवाया? ये करवाया आपका शाहजहां ने। तो ये सभी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। फिर है आपका अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन है आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे मक्खली पुत्र गोशाल। तो ऑप्शन नंबर सी आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए, आजीवक विश्व की प्राचीन दर्शन परंपरा भारतीय भूमि पर प्रथम नास्तिकवादी और भौतिकवादी संप्रदाय का विकास हुआ और भारतीय दर्शन और इतिहास के अध्याय के अनुसार आजीविक संप्रदाय की स्थापना ये मक्खली गोसाल ने की थी। तो ये भी आपस में ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा इसमें सही नहीं है वो आपको बताना है। तो देखिए, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो आपका मध्य प्रदेश में बिल्कुल सही है, क्योंकि राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व, इन सभी से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछ लेते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। सिमलीपाल की बात करें उड़ीसा में बिल्कुल सही। बांदीपुर की बात करें कर्नाटक में बिल्कुल सही। रोहिला की अगर हम बात करें तो ये गुजरात में नहीं है, तो इसका बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि ये क्वेश्चन आपका गलत है और गलत ही आपसे पूछा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब देखिए, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान ये गुजरात में तो नहीं है। अब आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि रोहिला राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर स्थित है, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। फिर है, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ये बीचों बीच गुजरती है? तो ये गुजरती है मध्य प्रदेश के बीच से, तो ऑप्शन नंबर बी आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए, अगर हम बात करें भारत में कर्क रेखा की तो वो आठ राज्यों से होकर गुजरते हैं, जिसमें आते हैं आपके गुजरात, मध्य प्रदेश आता है, फिर आता है आपका साथ ही में यहाँ पर राजस्थान भी आएगा, यानी कि गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उसके बाद आपका आएगा छत्तीसगढ़, फिर आपका आएगा यहाँ पर झारखंड, फिर आपका आएगा पश्चिम बंगाल और फिर आपका आएगा त्रिपुरा और साथ ही में आपका मिजोरम। ठीक है, तो आठ ये राज्य हैं जहाँ से जहाँ से आपकी कर्क रेखा होकर गुजरते हैं, सबसे बीचम बीच से ये होकर गुजरते किससे? मध्य प्रदेश से। तो ऑप्शन नंबर बी आप इस पर ध्यान रखेंगे। तो आठ राज्यों का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। फिर है, किसी तत्व का रासायनिक गुण किस पर निर्भर करता है? तो देखिए, अगर हम बात करें कि तत्व का रासायनिक गुण ये निर्भर करता है उसकी परमाणु संख्या पर, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
तो देखिए, किसी भी तत्व का रासायनिक गुण ये उस तत्व की परमाणु संख्या पर निर्भर करता है। और रासायनिक गुण की बात करें तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या और उस तत्व के अणु की संयोजन क्षमता के विन्यास पर ही यहाँ पर निर्भर करती है। फिर निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं, यानी कि कौन सा इसमें से सही मैच नहीं करता है। तो देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं तकला माकन मरुस्थल के बारे में, तो ये चीन में, ये आपका सही हो जाएगा। फिर आता है थार मरुस्थल, ये आपका भारत में, ये भी सही है। आटाकामा मरुस्थल ये आपका चिली में है, ये भी सही है। गिब्सन रेगिस्तान की बात करें तो ये अफ्रीका में नहीं है, बल्कि ये आपको देखने के लिए मिलेगा ऑस्ट्रेलिया में। तो यहाँ पर ये आपका गलत हो जाता है, वही आपसे पूछा, तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण भारत की गंगा ये कही जाती है? तो देखिए, दक्षिण भारत की गंगा तो ये कहते हैं कावेरी को, लेकिन दक्षिण गंगा की बात करें सिर्फ और सिर्फ तो ये कहते हैं गोदावरी को। तो कंफ्यूज नहीं होना है, दक्षिण भारत की गंगा ये है आपकी कावेरी और दक्षिण गंगा ये हम कहते हैं किसको? गोदावरी को। तो कावेरी नदी के बारे में जानें तो ये कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य से होकर बहती है। यह राज्य कर्नाटक राज्य में पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ी पर तलकावेरी से निकलती है और गोदावरी और कृष्णा के बाद दक्षिण भारत में तीसरी सबसे बड़ी नदी है। और इसे ये कहाँ पर गिरती है? तो ये गिरती है आपकी बंगाल की खाड़ी में। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि दक्षिण गंगा ये कहते हैं किसको? गोदावरी को, लेकिन दक्षिण भारत की गंगा ये कहते हैं किसको? ये कहते हैं हम किसको? कावेरी को। फिर है विश्व रक्तदान दिवस, ये कब मनाया जाता है? तो अगर हम बात करें विश्व रक्तदान दिवस की तो ये मनाते हैं हम हर साल चौदह जून को। तो ऑप्शन नंबर्स जो डी है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो देखिए, विश्व रक्तदाता दिवस 2004 से प्रत्येक वर्ष 14 जून को हम मनाते हैं और यह दिवस सुरक्षित रक्त और रक्त उत्पादों की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रक्तदाताओं को रक्त के जीवन रक्षक उपहारों के धन्यवाद देने के उद्देश्य से इस दिन को मनाया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, विश्व रक्तदाता दिवस मनाते हैं 14 जून को। फिर है भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट जिनका नाम है लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप, ये बनी है, वो किस राज्य की रहने वाली है? तो देखिए, अगर हम बात करें पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी, ये बिलोंग करती है कहाँ से? ये बिलोंग करती है बिहार से। और डेफिनेटली करंट का क्वेश्चन है, लेकिन जो भी बच्चे बिहार से इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि बिहार की ये है और बिहार से ही बनी है, बिहार के आप एग्जाम दोगे तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है, ये बिलोंग करती है बिहार से। मोस्ट अगर हम प्रिसाइज अगर हम बात करें तो ये बिलोंग करती है बिहार के जो मुजफ्फरपुर जिला है वहाँ से ये बिलोंग करती हैं। देखिए, यहाँ पर भी कंफ्यूज नहीं होना, एक यूपी का होता है मुजफ्फरनगर और ये है आपका बिहार का मुजफ्फरपुर। तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज कर देते हैं, तो मुजफ्फरनगर और मुजफ्फरपुर दोनों अलग अलग हैं, एक है आपका यूपी में और मुजफ्फरपुर ये है आपका बिहार में।
तो देखिए ये जो लेफ्टिनेंट शिवांगी है वो भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट है और ये बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के फतेहाबाद की रहने वाली है। उन्हें short service commission pilot entry scheme के तहत भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था और उसने पिलाट्स पी सी सेवन एम के सेकेंड विमान पर प्रशिक्षण भी लिया था। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि जो आपका एमएसपी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, इसके बारे में भारत सरकार को सिफारिश करता है? तो ये करता है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर हम जानें कृषि लागत और मूल्य आयोग की, तो इसका गठन हुआ था जनवरी 1965 में और ये न्यूनतम समर्थन मूल्य की सिफारिश करता है तथा धान और गेहूं के लिए कीमतें भी ये जारी करता है। यह कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय का एक संयुक्त कार्यालय है, ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है निम्न में से किसने सिजदा व पैबोस प्रथाओं की शुरुआत की थी? तो सिजदा और पैबोस की शुरुआत ये की थी बलबन ने। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। इसमें क्या होता था सिजदा और पाइबोस में बेसिकली जो भी इंसान वहाँ पर जाता था तो उसका एक पर्पस था कि वो सुल्तान के सामने क्या करे कि वो घुटने के बल बैठकर सुल्तान का अभिवादन करे और अपने सर को जो है वो ज़मीन से छूना पड़ता था। मतलब एक तरीके से उनको रिस्पेक्ट करने के लिए यहाँ पर ये जो है सिजदा और पैबोस नाम से जो दो प्रथा है इनकी शुरुआत की थी किसने? बलबन ने। फिर एक किस प्रसिद्ध शासक के द्वारा अमुक्त माल्यद ये लिखी गई है? तो ये लिखी है कृष्णदेव राय ने। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि कृष्णदेव राय के द्वारा ये लिखी गई है अमुक्त माल्यद, ये यहाँ पर लिखी गई है। फिर निम्नलिखित में से किसने दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में सर्वाधिक समय तक शासन किया? तो ये शासन किया था बहलोल लोदी ने। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अगर हम बात करें दिल्ली सल्तनत की, तो मुगलों से पहले किसका शासक था? ये था आपका दिल्ली सल्तनत का। तो उसी में अगर हम बात करें सबसे अधिक समय तक शासन ये क्या था लोदी वंश के शासक बहलोल लोदी ने। कब से कब तक? ये क्या था चौदह सौ इक्यावन से लेके 1489 तक। तो ये भी आप इसमें ध्यान रख सकते हैं। फिर निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन सा यहाँ पर करेक्ट है। तो देखिए अगर हम बात करें सबसे पहले रेड क्लिफ की, तो रेड क्लिफ ये आपका भारत और चीन के बीच में, तो बिल्कुल गलत। ये किस किस के बीच में है? तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा भारत और पाकिस्तान के बीच में। तो ये आपको करेक्ट करना है कि रेड क्लिफ आपका भारत और चीन के बीच में नहीं बल्कि भारत और पाकिस्तान के बीच में है।
वहीं अगर हम बात करें डूरंड रेखा की तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है नहीं, ये है आपकी किस किस के बीच में, तो ये है आपका या तो कई बार ऑप्शन में मिलेगा आपको पाक और अफगानिस्तान, या फिर आपको देखने के लिए मिलेगा अफगानिस्तान और इंडिया, लेकिन अफगानिस्तान मेंशन यहाँ पर ज़रूर करना है। तो ये आपका कौन सी जाएगी, डूरंड रेखा। हिंडनबर्ग रेखा की बात करें तो ये आपकी फ्रांस और बेल्जियम के बीच में नहीं बल्कि जर्मनी और पोलैंड के बीच में आपको देखने के लिए मिलेगी, तो इसलिए ये भी आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो इसमें सुमेलित कौन सा है, तो इसमें सुमेलित जो है आपका वो है आपका मैगिनोट रेखा। अब मैगिनोट रेखा की बात करें तो ये आपको कहाँ देखने के लिए मिलेगी, तो ये आपकी स्थित है किस किस के बीच में, ये है आपकी फ्रांस और जर्मनी के बीच में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है और इसमें सही आपसे पूछा गया तो आपको ध्यान रखना है मैगिनोट रेखा ये है आपकी किस किस के बीच में, ये है आपकी फ्रांस और जर्मनी के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसमें आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है निम्नलिखित में से किस योजना के आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ, तो संविधान सभा का गठन ये हुआ था कैबिनेट मिशन के आधार पर। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम जानें कैबिनेट मिशन की तो साल 1946 फरवरी में इसको जो बेसिकली एटली सरकार के द्वारा भारत भेजा गया एक उच्च शक्ति वाला मिशन था, जिसमें तीन ब्रिटिश कैबिनेट थे जिनका नाम था पैथरिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर। और इस मिशन का उद्देश्य ब्रिटिश से भारतीय नेतृत्व को सत्ता हस्तांतरण पर चर्चा करना था। तो आपको ध्यान रखना है कैबिनेट मिशन के कहने से या सिफारिश से या फिर आप कहें इसी के दौरान जो है वो यहाँ पर संविधान सभा का गठन यहाँ पर किया गया था। फिर अनुच्छेद चौवन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है, तो अनुच्छेद चौवन यानी कि आर्टिकल 54 की बात करें तो इसका संबंध है राष्ट्रपति के चुनाव से यानी कि उसके निर्वाचन से। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ये कौटिल्य से संबंधित है, तो कौटिल्य से की अगर हम बात करें तो जो अर्थशास्त्र है ये लिखी है कौटिल्य जी के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अब अर्थशास्त्र समझकर आपको ये नहीं सोचना कि इकोनॉमिक्स से कुछ होगा, लेकिन नहीं, इसमें जो है सारी राजनीति इन सभी के बारे में बात की गई है। तो कौटिल्य के द्वारा लिखी गई पुस्तक नाम है इसका अर्थशास्त्र, that is option number C. तो देखिए अर्थशास्त्र जो है वो कौटिल्य द्वारा लिखित पुस्तक है जो उनकी सबसे प्रसिद्ध पुस्तकों में से एक है और इसमें कराधान, कूटनीति, जासूसी और युद्ध रणनीति सहित शासन से संबंधित कई विषयों के बारे में यहाँ पर बात की गई है। फिर एक कौन सी पंचवर्षीय योजना ये महालनोबिस योजना के नाम से जानी जाती है, तो देखिए अगर हम बात करें पंचवर्षीय योजना की जो कि जानी जाती है किस चीज़ के नाम से, जो जानी जाए महालनोबिस के नाम से, तो वो कौन सी है, तो ये है आपकी दूसरी पंचवर्षीय योजना, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अगर हम बात करें महालनोबिस योजना ये आपको करेक्ट करना है, दूसरी पंचवर्षीय योजना, और हेरोल्ड डोमर योजना ये आपकी पहली पंचवर्षीय योजना है। गाडगिल परियोजना की बात करें या फिर योजना, इसको हम कहते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना। तो इनको कुछ नाम दिए गए हैं जो आपको डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि पहली पंचवर्षीय योजना को किस नाम से जानते हैं, तो उसको हम जानते हैं हेरोल्ड डोमर योजना के नाम से। दूसरी को हम जानते हैं महालनोबिस योजना के नाम से और तीसरी को हम जानते हैं गाडगिल योजना के नाम से। फिर एक किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में शिक्षा के अधिकार को जोड़ा था? तो ये जोड़ा था किसके द्वारा? ये था एट्टी सिक्सवां संविधान संशोधन, दैट इज ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए साल 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन, इसने शिक्षा के अधिकार को संविधान के भाग नंबर तीन में मौलिक अधिकार के रूप में प्रदान किया और इसने अनुच्छेद इक्कीस ए को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया था, जिसने शिक्षा के अधिकार को छः से लेकर चौदह साल के बच्चों के बीच में एक मौलिक अधिकार यहाँ पर बना दिया था। फिर मौर्य वंश का अंतिम शासक का क्या नाम था? तो मौर्य वंश के अंतिम शासक का नाम ये था आपका Brihadratha, that is option number C आपस में ध्यान रखेंगे। देखिए मौर्य वंश की अगर हम बात करें तो इसकी जो स्थापना की थी ये की थी चंद्रगुप्त मौर्य जी ने, किसके सहयोग से? तो उस समय पे जो हमने अभी बात की कौटिल्य जी के बारे में, उन्होंने काफ़ी हेल्प की थी इस पूरे बिल्डिंग एम्पायरिंग में। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी और इसमें बेसिकली उसके बाद जो बृहद्रथ थे उन्होंने सबसे लास्ट वाले राजा थे और सबसे महान राजा की बात करें तो उसमें नाम शुमार है किसका? महान सम्राट अशोक का। फिर है शिक्षा का अधिकार यानी कि राइट टू एजुकेशन अधिनियम भारत के संसद के द्वारा किस वर्ष में लागू किया गया? तो ये हुआ था साल 2009 में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए बच्चों का निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम या फिर आपके शिक्षा का अधिकार अधिनियम ये 4 अगस्त 2009 को लागू किया गया और मतलब लागू भारत की संसद का एक अधिनियम है और इसमें भारत भारतीय संविधान के 21 ए अनुच्छेद के तहत भारत में 6 से लेकर चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनके लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की बात यहाँ पर की गई है। फिर राष्ट्रपति के द्वारा जारी एक अध्यादेश यानी कि जो ऑर्डिनेंस जारी करते हैं राष्ट्रपति, वो संसद के सत्र शुरू होने के बाद में कितने समय तक रखा जाना आवश्यक होता है? तो ये होता है आपका छः सप्ताह तक, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपको ध्यान रखना है। देखिए बहुत से बच्चे क्वेश्चन काफ़ी गलत करते हैं, क्यों? क्योंकि वो अध्यादेश पढ़ते हैं, पूरा क्वेश्चन पढ़ते ही नहीं है और अध्यादेश देखते ही वो टिक करते हैं सिक्स मंथ को, लेकिन सिक्स मंथ यहाँ पर सही नहीं है, आपको पूरा क्वेश्चन आराम से पढ़ना है। यहाँ पर बोला गया है कि संसद के सत्र शुरू होने के बाद में कितने समय तक जो वो अध्यादेश है वो वहाँ पर लागू रह सकता है, तो आपको ध्यान रखना है वो रहता है आपका छः सप्ताह तक। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
तो देखिए, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है वन टू थ्री, जिसमें अध्यादेश के बारे में बात की गई है, तो इसमें जो राष्ट्रपति है वो अध्यादेश से संबंधित कोई मतलब अध्यादेश को वो जारी कर सकते हैं। और अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस ये कब जारी होता है? जब संसद के दोनों सदन सत्र में नहीं होने पर राष्ट्रपति को अगर कोई घोषणा या फिर कोई पॉलिसी या फिर कोई भी रूल्स रेगुलेशन लगाने होते हैं तो वो एक अध्यादेश को जारी कर सकते हैं। इसका जो मैक्सिमम पीरियड होता है वो छः महीने तक का होता है, लेकिन संसद के शुरू होने के बाद छः हफ्तों के अंतर्गत इसको अगर पारित कर लिया गया तो ये ये लॉ बन जाता है, लेकिन अगर पारित नहीं किया जाता तो ये जो है ये वापस हो जाता है, मतलब ये अध्यादेश वापस ले सकते हैं। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है ये छः महीने छः सप्ताह की अवधि तक रह सकता है और ये आर्टिकल नंबर 123 में मेंशन है। फिर 1885 में कांग्रेस के पहले सत्र में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो जो प्रतिनिधि थे जिन्होंने भाग लिया था पहले सत्र में वो थे कुल बहत्तर, दैट इज ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। इससे पहले ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ कि कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में। कहाँ पर हुई थी? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। और अगर हम बात करें 28 दिसंबर को हर साल इसके सेशन भी होते हैं। पहले सेशन की बात करें तो इसके अध्यक्ष थे डब्ल्यू सी बनर्जी। पहली महिला अध्यक्ष की बात करें तो ये कौन थी? ये थी आपकी एनी बेसेंट। लेकिन अगर हम बात करें पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी तो उनका नाम था सरोजनी नायडू। इसके अलावा अगर हम बात करें पहले बाहर के मतलब फॉरेनर कौन थे तो ये थे आपके जॉर्ज यूले। अगर हम बात करें पहले मुस्लिम तो इनका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि कांग्रेस के सेशन में पहले मुस्लिम कौन थे जिन्होंने कांग्रेस के सेशन को हेल्ड किया था। तो ऑप्शन तो मैं नहीं दूंगी, आपको डायरेक्टली आंसर बताना है कमेंट सेक्शन में कि वो कौन थे। तो जैसे कि ऑलरेडी मैं यहाँ पर मेंशन कर चुकी हूँ, 1885 में इसकी स्थापना हुई ए ओ ह्यूम के द्वारा, और कहाँ पर हुई और कौन कितने सदस्य थे तो ये थे कुल बहत्तर। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर रामसर सम्मेलन संरक्षण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो रामसर सम्मेलन की बात करें तो इसका संबंध है किससे? नम भूमि यानी कि वेटलैंड से, यानी कि आर्द्र भूमि से। तो इसमें आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए रामसर सम्मेलन आर्द्रभूमि के आधारभूत परिस्थितिकी कार्यों को मान्यता देने वाले आर्द्रभूमि के संरक्षण और दीर्घकालिक उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। कब हुई थी? 1971 में। भारत कब शामिल हुआ ये आप मुझे बताओगे, और अभी एट प्रेजेंट कितनी रामसर स्थल है हमारे भारत में, इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। हर साल जो वेटलैंड डे हम कब मनाते हैं तो 2 फरवरी को हम वेटलैंड डे यहाँ पर मनाते हैं। फिर है मधुमेह होने का कारण क्या है? तो मधुमेह होने का कारण यह इंसुलिन का कम उत्पादन, यानी कि जब इंसुलिन हमारी बॉडी में कम बनने लगती है तब आपको डायबिटीज़ यहाँ पर हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
फिर है निम्नलिखित में से मेडुला ऑफ लंगेटा ये किस अंग का हिस्सा है? तो मेडुला ऑफ लंगेटा की बात करें तो ये हिस्सा है आपका मस्तिष्क यानी कि ब्रेन का, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए मेडुला ऑफ लंगेटा की बात करें, जिसे मज्जा भी कहते हैं, वो मस्तिष्क का सबसे निचला हिस्सा है और मस्तिष्क का आ, मतलब ये बेसिकली मस्तिष्क का सबसे निचला हिस्सा है और इसमें इसको मेडुला या फिर लंबे स्टेम जैसी इसकी संरचना होती है जो कि मस्तिष्क का हिस्सा यहाँ पर बनती है। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि मेडुला ऑफ लंगेटा ये आपका मस्तिष्क का यहाँ पर हिस्सा है। फिर है बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होता है कब? तो अगर हम बात करें वर्क की यानी कि कार्य की, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, W equal to F S. अगर हम और प्रिसाइज करके यहाँ पर देखें तो इसका फॉर्मूला होता है W equal to F S cos theta. तो अब आपसे पूछा गया है कि इसमें जो धनात्मक है यानी कि पॉजिटिव वर्क कब होगा? ये तब होगा जब फोर्स भी आप इधर लगाओ, डिस्प्लेस भी बॉडी इधर ही हो और इसके बीच का एंगल कितना हो, ज़ीरो हो। तो देखिए यानी कि इसका कब होगा, जब बल, जब विस्थापन यानी कि जो डिस्प्लेसमेंट है वो बल की दिशा में ही हो, तब आपका होता है क्या, कार्य जो है वो पॉजिटिव होता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सी गुरुत्व स्थिरांक की इकाई एक मतलब एक इकाई है? तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट की इकाई इनमें से क्या है। तो ये आपके न्यूटन मीटर स्क्वायर पर K G square, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। कैसे आपको याद रखना है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, F is equal to G M one M two upon R square. तो हमें इसकी यूनिट निकालनी है। फोर्स की यूनिट हमें पता है कितनी होती है, न्यूटन होती है। मास यहाँ पर हो जाएगा आपका किलोग्राम, दो है तो किलोग्राम किलोग्राम, और रेडियस है आपकी मीटर इंटू मीटर। तो इसको अगर हम एलेबोरेट करेंगे तो के जी आपका के जी स्क्वायर और नीचे आपका हो जाएगा मीटर स्क्वायर और इधर आपका है क्या, न्यूटन। तो जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर। तो ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा, या फिर यूनिट बन जाएगी किसकी, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की। फिर है फिक्की के शब्द विस्तार में अंतिम आई का मतलब क्या है, तो इसका मतलब है आपका international, that is option number जो सॉरी इसका मतलब है इंडस्ट्री। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। जब आप फिक्की की फुल फॉर्म देखोगे तो इसकी फुल फॉर्म है federation of Indian chambers of commerce and industry, और आपसे अंतिम आई का मतलब यहाँ पर पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा आपका industry, that is option number B. अगर हम बात करें फिक्की की यानी कि federation of Indian chambers and commerce and industry की, तो एक गैर सरकारी व्यापक संघ है जिसकी स्थापना 1927 में घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास ने की थी। इसका मुख्यालय ये है आपका नई दिल्ली में। फिर है सतकोशिया बाघ रिजर्व ये किस राज्य में है? तो सतकोशिया बाघ रिजर्व ये है आपका उड़ीसा में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
अब देखिए हमारी कुछ पीडीएफ है जो अभी रिसेंटली लॉन्च हो चुकी है, जैसे कि आपकी मंथली आपकी पीडीएफ है, पीडीएफ है ये Current Affairs की अप्रैल की, जिसको आप परचेज़ कर सकते हैं। जिसने ऑलरेडी जो है जनवरी से लेकर मार्च का पूरा कंपाइलेशन परचेज़ कर लिया है तो वो यहाँ पर ये परचेज़ कर सकते हैं। इसमें आपको अलग से पूरा जो अप्रैल मंथ है उसका पूरा करंट अफेयर यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा जिन्होंने अब तक कोई भी स्टार्टिंग से लेकर कोई भी पीडीएफ को परचेज़ नहीं किया है तो वो जनवरी से लेकर अप्रैल का पूरा कंपाइलेशन यहाँ पर परचेज़ कर सकते हैं। लिंक आपको सभी के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अदरवाइज आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com यहाँ पर जाकर विजिट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर सभी जो ई बुक्स हैं उनकी लिंक आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। तो वापस से आते हैं अपने क्वेश्चंस पर और अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं कि नौसेना दिवस कब मनाते हैं। तो नौसेना दिवस की बात करें तो ये हम मनाते हैं चार दिसंबर को, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए नौसेना दिवस हर साल हम चार दिसंबर को मनाते हैं और यह दिन उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के साथ में युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना की भूमिका के सम्मान में मनाया जाता है और ये जब भारतीय युद्धपोतों ने कराची बंदरगाह पर हमला किया था उस दिन की याद में हम इसको मनाते हैं। फिर है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा तथा भारत की विदेश नीति का वर्णन ये किया गया? तो ये है आपका article number 51, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपति में से किसकी कार्यकाल आ, किसका कार्यकाल जो है आ, कार्यालय कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी? तो इनकी जो मृत्यु हुई थी इनका नाम है doctor Zakir Hussain, that is option number जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम जानें डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के बारे में तो ये भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे और इसके अलावा इन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया की विश्वविद्यालय की सह स्थापना भी की थी, मतलब ये उसके को फाउंडर थे। और अपने कार्यालय के दौरान इनकी मृत्यु हो गई और उसके बाद सबसे कम समय तक सेवा देने वाले राष्ट्रपति भी बन गए थे। और अगर हम बात करें भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे तो ये भी आपस में ध्यान रखेंगे। फिर है भारत के मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या ये कितनी आ, निश्चित की गई है? तो ये निश्चित की गई है आपकी कितनी, 500, that is option number D. पहले ये हुआ करती थी पाँच सौ बावन, लेकिन अभी दो जो एंग्लो इंडियन वाला प्रोविज़न है वो हटा दिया गया, तो अब कितनी हो गई है, अब हो गई है यहाँ पर कितनी, ये हो गई अभी वर्तमान में 550। लेकिन ये बात कर रहा है मूल संविधान की, मतलब ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा है। तो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में जो उनकी संख्या थी वो थी कुल 500, यानी कि पहले हुआ करती थी 500, फिर बढ़कर ये हुई पाँच सौ बावन, लेकिन अभी जो है रिसेंटली दो एंग्लो इंडियंस की प्रोविज़न हटा दिया गया और ये अब हो गई है 550। तो ये भी आपस में ध्यान रखेंगे। फिर है भारत के सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य की अगर हम बात करें तो ये है आपका Sikkim, that is option number जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। अब देखिए सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य तो है आपका सिक्किम, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य तो ये आपका उत्तर प्रदेश है, सबसे बड़ा राज्य इन टर्म ऑफ एरिया तो ये आपका राजस्थान है और सबसे छोटा राज्य इन टर्म ऑफ एरिया तो ये आपका गोवा है। तो ये सभी फैक्ट भी आपस में ध्यान रखेंगे।
फिर है प्रकृति की ओर लौटो यानी कि गो बैक टू नेचर, ये नारा किसने दिया था? तो ये नारा ये दिया था रूसो ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए निम्नलिखित गैसों में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? तो इसे ला जा, लाया जाता है हम क्लोरीन को, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। यानी कि पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए हम क्लोरीन गैस का इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए पेयजल के शुद्धिकरण में क्लोरीन गैस का उपयोग करते हैं और क्लोरीन जो है वो रासायनिक तत्व, इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है सत्रह, जो कि बिलोंग करते हैं हेलोजन फैमिली से। क्लोरीन की बात करें तो एक विषैला संरक्षक हरा पीला गैस होता है जो आंखों और श्वसन प्रणाली को परेशान कर सकता है। ठीक है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी की स्थापना ये कब की गई थी? तो ये हुई थी साल उन्नीस सौ चौरासी में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए एनएसजी अगर हम बात करें तो इसको हम ब्लैक कैट के नाम से भी जानते हैं और इसकी स्थापना ये हुई थी साल उन्नीस सौ चौरासी में, जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने संघीय आकस्मिक बल बनाने का निर्णय लिया था, जो आतंकवाद की विभिन्न अभिव्यक्तियों से निपटने के लिए अच्छी तरह से प्रशिक्षित था। तो आपको ध्यान रखना है कब हुई थी, साल उन्नीस सौ चौरासी में। फिर है मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? तो इसका स्थानीय नाम है मर्तकों का टीला यानी कि माउंट ऑफ डेट्स। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है रेडियो कार्बन तिथि निर्धारित विधि से किसकी आयु का पता चलता है? तो अगर हम बात करें रेडियो कार्बन डेटिंग से, ये यहाँ पर पता चलता है जीवाश्म की आयु का, दैट इज ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए रेडियो कार्बन डेटिंग का उपयोग जीवाश्म की आयु का पता लगाने के लिए किया जाता है और वैज्ञानिकों ने जीवाश्म की आयु संरचनाओं का पता लगाने के लिए कई अच्छी प्रशिक्षण तकनीकों का संयोजन भी किया है। नाइनटीन फोर्टी की बात करें तो उस दौरान अंत में बिलार्ड लिल्बी के द्वारा शिकागो विश्वविद्यालय में इस विधि को विकसित किया गया था। तो ये भी आप इस पर ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से किस वंश ने विष्णु पुराण संबंधित है, मतलब किस वंश से विष्णु पुराण संबंधित है? तो उसका संबंध है किससे? मौर्य वंश से, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है प्रसिद्ध पुस्तक जिसका नाम है द लाइट ऑफ एशिया, ये किसके द्वारा लिखी गई? तो द लाइट ऑफ एशिया ये लिखी है जयराम रमेश ने, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए Jairam Ramesh the light of Asia the poem the defined the Buddha नामक पुस्तक के लेखक हैं और द लाइट ऑफ एशिया ये एडविन अर्नोल्ड के द्वारा भगवान बुद्ध के जीवन पर एक महाकाव्य है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो देखिए अगर हम बात करें भागीरथी की और साथ ही में अलकनंदा की, तो ये मिलती है कहाँ पर? तो ये मिलती है आपकी देवप्रयाग में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे।
फिर किस राज्य की सूर सरोवर झील को रामसर स्थल का दर्जा दिया गया? तो सूर सरोवर झील ये आपके यूपी में है, तो ऑप्शन नंबर बी जो यूपी के स्टूडेंट है उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। रामसर स्थल अगेन आया है, कितने हैं अभी ये मैंने आपसे पूछा था। दो फरवरी को हम वेटलैंड डे मनाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको थीम भी इसकी बतानी है कि वेटलैंड डे की थीम इस बार 2024 की क्या थी। फिर है एक फैमटो किसके बराबर होता है? तो एक फैमटो की बात करें तो ये बराबर होता है दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर के बराबर। तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए डिटेल इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, आपको सिंपली क्या करना है, इनको बस याद रखना है कि फैमटो क्या होता है, सूर सरोवर झील कहाँ पर है, कौन सी नदी कहाँ पर मिलती है। तो ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको सिर्फ याद होनी चाहिए। फिर है एक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था में चलना आरंभ करती है और दो सेकंड के बाद में पाँच मीटर पर सेकंड की गति प्राप्त कर लेती है, इसका त्वरण क्या होगा? त्वरण यहाँ पर पूछेगा यानी कि एसेलरेशन। तो देखिए फॉर्मूला क्या होता है, v minus U upon T. V minus यहाँ पर होती, v मतलब होता है यहाँ पर इनिशियल फाइनल वेलोसिटी, u होता है आपका इनिशियल वेलोसिटी और t यहाँ पर होता है आपका टाइम। तो देखिए एक वस्तु स्थिर अवस्था स्थिर अवस्था से चलती है, यानी कि शुरुआत में इसकी स्पीड कितनी थी, ये थी इसकी ज़ीरो, फिर चलते चलते इसकी स्पीड कितनी हुई, ये हो गई पाँच और टाइम इसने लिया दो सेकेंड, तो यानी कि पाँच बटे दो यानी कि दो पॉइंट पाँच। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर है बल और विस्थापन का गुणनफल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है कार्य, that is W equal to F S, जहाँ पर एफ होता है आपका फोर्स और एस होता है आपका डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इस पर ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए कुछ विटामिन दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी बीमारी इस विटामिन से नहीं होती जो यहाँ पर गलत लिखी गई है। तो विटामिन डी की बात करें तो इससे रिकेट्स होता है, जिसमें बच्चों के जो पैर है उसमें प्रॉब्लम होती है, मुड़े हो जाते हैं, ठीक है, वो होता है आपका रिकेट्स। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। विटामिन सी, इससे स्कर्वे यानी कि जो मसूड़ों में सूजन, गम ब्लीडिंग ये सब होता है, तो ये भी सही हो जाएगा आपका। विटामिन बी वन से होता है बेरी बेरी, ये भी आपका सही है। विटामिन ए से गठिया नहीं होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपको इसमें ध्यान रखना है। अब विटामिन ए से क्या होता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। फिर है पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन के लिए सक्षम है? तो ये है आपका xylem, that is option number C. इसको याद करने की सिंपल सी ट्रिक है, एक होता है आपका जाइलम और एक होता है आपका फोइलम, ठीक है। स्पेलिंग आप देख लीजिएगा, एक जाइलम होता है एक फोइलम होता है। अब जाइलम में क्या होगा, जाइलम मतलब थोड़ा जल और फोइलम मतलब आपका हो जाएगा फल, मतलब आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं। अब पानी की बात हुई है, खनिज की बात हुई है, तो ये कौन लेके जाएगा, जल यानी कि जाइलम। और अगर यहाँ पे बात करते हैं खाद्य पदार्थ की तो लेके जाएगा कौन, फोइलम। तो इस तरीके से आप कुछ निमोनिक्स को, कुछ ट्रिक्स को याद रख सकते हैं, जिससे कि आपको चीज़ें लॉन्ग टर्म के लिए याद रहें।
फिर निम्नलिखित में से किस राज्य में प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान स्थित है? तो ये स्थित है आपका गुजरात में, that is option number B आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला ये थी आपकी Ashapurna Devi, that is option number A. तो देखिए आशापूर्णा देवी की बात करें तो 1976 में बंगाली उपन्यासकार जो आशापूर्णा देवी, इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया और उन्होंने 1964 में प्रकाशित उनके उपन्यास प्रथम प्रतिश्रुति के लिए ये पुरस्कार जीता था। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो सौर प्रणाली सोलर सिस्टम की खोज ये की थी कोपरनिकस ने, that is option number B. फिर भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 1969 में, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अगर हम बात करें 19 जुलाई 1969 को 14 प्रमुख निजी वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण ये किया गया और 6 और वाणिज्यिक बैंकों ने राष्ट्रीयकरण का दूसरा दौर 1980 में यहाँ पर शुरू हुआ था। फिर है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है आपका नई दिल्ली में, that is option number C आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का गठन 1988 में संसद के एक अधिनियम के द्वारा सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत किया गया। भारत सरकार के द्वारा इन्हें सौंपे गए राष्ट्रीय राजमार्गों के विकास, रखरखाव और प्रबंधन के लिए केंद्रीय प्राधिकरण के रूप में इसको स्थापित किया गया था। फिर है कोई पिंड एक तब तक विराम अवस्था में है बना रहेगा जब तक कि कोई बाह्य फोर्स उस पर कार्य ना कर सके। तो ये किसका कथन है? तो ये कथन है किसका? न्यूटन का। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप ध्यान रखेंगे। देखिए न्यूटन ने मोशंस के तीन लॉ दिए थे, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, तो तीन मोशन थे जिसमें पहले में वो बात करता है बल की परिभाषा की, जिसमें वो यही कहता है कि कोई भी वस्तु जो है वो तब तक स्थिर अवस्था में रहेगी जब तक कि कोई बाह्य फोर्स आकर उसको मूव ना कर दे, और कोई वस्तु तब तक वो मूव यानी कि वो चलती रहेगी जब तक कि कोई बाह्य फोर्स आकर उसको रोक ना दे। तो ये बात करता है किसकी? न्यूटन के पहले लॉ की। दूसरी लॉ से हमें मिलता है formula F is equal to M में, और तीसरे से आपका होता है क्या? एक्शन रिएक्शन वाली बात, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया वाली बात। तो यहाँ पर हुई है किस चीज़ की? विराम अवस्था में बना रहेगा। तो ये बात है किसकी? फर्स्ट लॉ की। किसने दिया? न्यूटन ने। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर एक कण का द्रव्यमान m है और इसका संवेग है p, तो इसकी गतिज ऊर्जा आपको बतानी है। तो गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी, जिसका फॉर्मूला ये होता है हाफ एम वी स्क्वायर। अब रिलेशन आपको बताना है, तो देखिए काइनेटिक एनर्जी वन हाफ हो जाएगा एम वी स्क्वायर, ऊपर भी आप एम से मल्टीप्लाई कर दीजिए, नीचे भी आप एम से मल्टीप्लाई कर दीजिए। एम एम यहाँ पर जाएगा एम वी स्क्वायर यानी कि पूरा स्क्वायर अपॉन एम, बाहर है आपका वन अपॉन टू। अब आपने देखा होगा संवेग का फॉर्मूला कितना होता है, m into v, momentum is equal to m into v, mass into velocity. तो आप इसको लिख सकते हैं पी स्क्वायर अपॉन एम, तो ये क्या बना P square upon two M. तो ये रिलेशन बन गया काइनेटिक एनर्जी और किसका, मोमेंटम का। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा।
फिर निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित है? तो ये है आपका Lothal, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे महत्वपूर्ण शहरों में से एक है लोथल, जो आधुनिक गुजरात में भाल क्षेत्र में स्थित है। एएसआई के द्वारा इसके पास दुनिया का सबसे पुराना ज्ञात गोदी थी, जो शहर को सिंध की हड़प्पा शहरों और सौराष्ट्र के प्रायद्वीप के बीच व्यापार मार्ग पर साबरमती नदी के प्राचीन मार्ग से जोड़ती थी। फिर भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना स्थल कौन सा था या फिर शहर कौन सा था? तो ये था आपका हड़प्पा। इसलिए जो सबसे पुरानी सभ्यता सभ्यता थी जिसको हम सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जानते थे, इसका नाम भी पड़ा था क्या? इसका नाम भी यहाँ पर रखा गया था हड़प्पा सभ्यता। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे कि पहला स्थल जो खोजा गया था हड़प्पा, इसी के नाम पर रखा गया था फिर सभ्यता का नाम, that is Harappan civilisation. फिर निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए कुछ ऑप्शंस आपको दिए गए हैं इंपॉर्टेंट डेज के बारे में। तो अगर हम बात करें विश्व साक्षरता दिवस तो 8 सितंबर को यहाँ पर मनाते हैं, बिल्कुल सही बात है। संयुक्त राष्ट्र दिवस ये 22 अक्टूबर को नहीं मनाते हैं। स्वास्थ्य दिवस हम 17 अप्रैल को नहीं मनाते हैं। विश्व मानवाधिकार दिवस हम 1 दिसंबर को नहीं मनाते हैं। अब इनका मैं आपको आंसर बता देती हूँ। जैसे कि विश्व मानवाधिकार दिवस की बात करें तो ये हम कब मनाते हैं? तो ये हम मनाते हैं 10 दिसंबर को। तो ये आपको ध्यान रखना है कि 10 दिसंबर को हम मनाते हैं विश्व मानवाधिकार दिवस। अगर हम बात करें विश्व स्वास्थ्य दिवस की तो ये हम कब मनाते हैं? तो ये हम मनाते हैं 7 अप्रैल को। और संयुक्त राष्ट्र दिवस की हम बात करें तो ये हम मनाते हैं 24 अक्टूबर को। तो ये आप इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन को याद रख सकते हैं। फिर है प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति किसके हाथों में है? तो देखिए प्रस्तावना के अनुसार अगर हम बात करें परम शक्ति ये निहित है भारत की जनता के हाथ में, that is option number C आप इसमें ध्यान रखेंगे। क्योंकि जब आप संविधान पढ़ोगे, संविधान में जो प्रस्तावना वाला पेज पढ़ोगे तो स्टार्टिंग में लिखा हुआ है हम भारत के लोग और इंग्लिश में लिखा है we the people of India. तो आप कह सकते हो कि जो शक्ति है परम शक्ति वो किसके हाथों में है? तो वो है जनता के हाथ में, that is option number C आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो इसमें आपको ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर तुगलकनामा के रचनाकार का नाम क्या है? तो तुगलकनामा की बात करें तो इसके रचनाकार ये है Amir Khusro, that is option number जो सी है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर निम्नलिखित राज्य में से दुधवा राष्ट्रीय पार्क ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए अगर हम बात करें दुधवा राष्ट्रीय पार्क की तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा उत्तर प्रदेश में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर अंग्रेजियों एवं फ्रांसियों के बीच में निर्णायक जो युद्ध है वांडीवाश का युद्ध, ये कब हुआ था? तो वांडीवाश के युद्ध की अगर हम बात करें तो ये हुआ था साल 1760 में, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए 1760 में वांडीवाश की लड़ाई भारत में ब्रिटिश और फ्रांस के बीच में लड़ाई गई थी और वांडीवाश की लड़ाई में फ्रांसीसी और ब्रिटिश उपनिवेशक साम्राज्य के जो बीच लड़े गए तीसरे कर्नाटक कर्नाटक युद्ध का ये हिस्सा थी। 1763 में पेरिस संधि पर हस्ताक्षर के साथ में ये युद्ध जो है वो समाप्त हो गया था।
फिर है 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को सिपाही विद्रोह ये कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ था मेरठ से, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए भारतीय विद्रोह जिसे सिपाही विद्रोह या फिर प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के नाम से हम जानते हैं वो 1857 में भारत में ब्रिटिश शासन के खिलाफ हुआ था और ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेवा में भारतीय सैनिकों यानी कि सिपाहियों द्वारा मेरठ में शुरू किया गया था। फिर बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा रचित आनंद मठ का संबंध किस विद्रोह से है? तो इनका संबंध है संन्यासी विद्रोह से, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए संन्यासी विद्रोह 1763 में शुरू हुआ और, और 1800 तक चला था और ये विस्थापित किसानों और धार्मिक भिक्षु को नेतृत्व में विस्थापित सैनिकों का एक विद्रोह था और इसमें बेसिकली वंदे मातरम जो है वो आनंद मठ का ही हिस्सा है। फिर नाथुला दर्रा ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए नाथुला दर्रा की बात करें तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा किस राज्य में, तो इसका ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि सिक्किम में आपको देखने के लिए मिलेगा नाथुला दर्रा। फिर है आपेक्षिक आर्द्रता ये किससे मापते हैं? तो आपेक्षिक आर्द्रता की बात करें तो ये हम मापते हैं हाइग्रोमीटर से, दैट इज ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए आपेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए एक आर्द्रता मापी का उपयोग किया जाता है। हवा में आपेक्षिक आर्द्रता को आर्द्रता मापी यानी कि हाइग्रोमीटर के द्वारा ही हम मापते हैं। सापेक्ष आर्द्रता को अनुपात के रूप में दर्शाया जाता है और ये हवा में नमी की मात्रा या फिर वाष्प का प्रतिनिधित्व करता है और अधिकतम मात्रा में आर्द्रता में हवा में हो सकती है, ये इस बात का पता यहाँ पर लगाता है। फिर यहाँ पर आपको मैच करना है, जैसे कि अगर हम बात करें कॉर्बेट नेशनल पार्क की तो ये कहाँ पर है? तो कॉर्बेट नेशनल पार्क आपको देखने के लिए मिलेगा कहाँ पर? ये है आपका असम में। कहना ये है आपका मध्य प्रदेश में। काजीरंगा है आपका कहाँ पर? सॉरी कॉर्बेट नेशनल पार्क ये आपका जिम कॉर्बेट सॉरी ये है आपका उत्तराखंड में, यानी कि फर्स्ट का हो जाएगा आपका दूसरा। और हज़ारीबाग ये इससे पहले अगर हम काजीरंगा की बात करें तो काजीरंगा है आपका असम में, यानी कि डी का हो जाएगा आपका फर्स्ट। तो आप इन दोनों से ही कंक्लूड कर सकते हैं, ए का सेकंड है, डी का फर्स्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति कितनी होती है? तो पराश्रव्य इनकी ध्वनियों की जो आवृत्ति होती है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है, दैट इज़ जो ऑप्शन नंबर बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर निम्न में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का एक सौ नब्बेवां देश बना था? तो ये बना था Andorra, that is option number जो डी है आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अंडोरा की बात करें वो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य बनने वाला एक सौ नब्बेवां देश था और अंडोरा फ्रांस और स्पेन के बीच में स्थित एक माइक्रोस्टेट है, हालांकि यूरोप का सबसे बड़ा माइक्रोस्टेट है। अगर हम बात करें आईएमएफ की तो इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में और इसका जो मुख्यालय है वो आपको देखने के लिए मिलेगा वॉशिंगटन डीसी में।
फिर यदि माता का रुधिर ए हो तथा पिता का वर्ग ए बी हो तो संतान का रुधिर क्या होगा? तो उसके जो चांसेस होते हैं वो ए बी ए बी मतलब ए बी और ए बी तीनों हो सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर एक किस रोग के विकृति के लिए विडाल परीक्षण ये किया जाता है? तो विडाल परीक्षण की बात करें तो ये होता है टाइफाइड के लिए, that is option number C आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए विडाल टेस्ट बेसिकली एक समूहन परीक्षण है जिसका उपयोग टाइफाइड बुखार में जीरो से एच प्रतिजन के खिलाफ इसके प्रतिरक्षित स्तर का पता लगाने के लिए हम करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है विडाल टेस्ट इसका संबंध है किससे? टाइफाइड से। फिर निम्नलिखित में से किस राज्य में भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान ये लागू होते हैं? तो ये होता है किसमें? त्रिपुरा में, क्योंकि अगर हम बात करें छठवीं जो छठवीं आपकी अनुसूची है उसमें आता है कौन कौन से, तो उसमें आता है A M T M, that is Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram. तो यहाँ पर त्रिपुरा है तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो अनुच्छेद 244 के अनुसार छठी अनुसूची में वर्तमान में चार पूर्वोत्तर राज्य जिनका नाम है असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, इसमें चार जिले इसके शामिल हैं। राज्यपाल के पास में इन जिलों को बढ़ाने, घटाने और इनका स्वायत्त जिलों के नाम बदलने का पूरा पूरा यहाँ पर अधिकार निहित है। फिर निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण की बात करें तो ये सभी जो है वो एक प्रकार की रिट हैं जो कि जारी होती हैं किसमें? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट दोनों के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत इनको जारी कर सकता है और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत इनको यहाँ पर इशू कर सकता है। तो पहला आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, जिसका मतलब है to have the body of, तो ये आपका सही हो जाएगा। परमादेश we command, ये भी आपका सही है। प्रतिषेध टू बी सर्टिफाइड, ये आपका गलत होगा। अधिकार पृच्छा यानी कि बाय व्हाट अथॉरिटी, तो ये आपका सही होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आप इसमें याद रखेंगे। अभी मैं इनको समझा देती हूँ, हालांकि मैं एक अलग से भी आपको इसमें वीडियो बनाकर समझा दूंगी कि ये सभी के सभी रेट्स ये क्या होता है। तो देखिए अगर हम बात करें सबसे पहले हेबियस कॉर्पस, जिसको हम कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, तो उसका मतलब होता है to have to may have the body, यानी कि जो आपने पर्सन, अगर कोई uh, पुलिस वाला फिर कोई किसी पर्सन को पकड़ लेता है तो 24 घंटे के अंदर उसको नहीं मतलब जेल तक रख सकते हैं, मतलब 24 घंटे के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपको रिलीज़ करना पड़ता है, आपको बताना पड़ता है कि आपने किस बिना पर हमको यहाँ पर अरेस्ट किया है। मैंडमस होता है we command, यानी कि जो मतलब जो लोअर कोर्ट वर्क नहीं करते हैं तो उनको वहाँ पर हम बोलते हैं कि आप काम करें अपना सही से, हम आपको कमांड देते हैं, तो उस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं मैंडमस का मतलब। सर्शोरी यानी कि टू बी सर्टिफाइड, यानी कि कोई अगर ऑलरेडी यहाँ पर आ, किसी इन्फीरियर कोर्ट के हमें ऑर्डर को क्वैश करना है तो उस कंडीशन में हम इसको इशू कर सकते हैं। प्रोहिबिशन में क्या होता है कि हम प्रोहिबिट करते हैं कि मतलब कोई भी आ, अपनी जुरिस्डिक्शन से बाहर जाकर कोई फैसला ना सुनाए, उसके लिए होता है। और क्यों वारंट होता है कि आपने किस अथॉरिटी से इस काम को किया है, तो ये आपकी रेट है।
फिर भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम क्या था? तो इसका नाम था Apsara, that is option number जो बी है आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए 4 अगस्त 1956 को निर्मित अप्सरा भारत की पहली नाभिकीय रिएक्टर थी और इसका उद्घाटन 20 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किया था। यह मुंबई में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के ट्रॉम्बे परिसर में बनाया गया था। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर एक किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहते हैं? तो नीला ग्रह की बात करें तो ये कहते हैं किसको? पृथ्वी को, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर निम्नलिखित में से कौन सा सौरमंडल का भाग नहीं है? तो सौरमंडल का भाग ये है, कौन सा? निहारिका नहीं है, तो ऑप्शन नंबर जो डी है आप इसमें ध्यान रखेंगे। क्षुद्र ग्रह हुआ, धूमकेतु है, ग्रह हुए, ये सभी सोलर सिस्टम के पार्ट है, लेकिन निहारिका ये सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं होता है। फिर है मौसम के बारे में अध्ययन करने वाले वैज्ञानिक ये क्या कहलाते हैं? तो मौसम के बारे में जो वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं उनको हम कहते हैं meteorologist, that is option number D. फिर है लाओखोवा वन्यजीव अभयारण्य ये भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में से किस नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है? तो ये है आपका ब्रह्मपुत्र नदी पर, that is option number B आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए लाओखोवा वन्यजीव अभयारण्य ये ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है और ये असम में स्थित है और ये बेसिकली ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिणी तट पर यहाँ पर स्थित आपको देखने के लिए मिलेगा अभयारण्य। फिर विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप ये है आपका Asia, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। टोटल सात महाद्वीप है और सबसे बड़ा महाद्वीप ये है आपका एशिया। तो ये थे आपके top hundred important question of this video, जिसमें हमने बिहार से संबंधित और बिहार के एग्जाम में होने वाले किसी भी एग्जाम का जो भी जीके बन सकता है उन सभी को हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। ये इसका पार्ट नंबर टू, जल्दी हम पार्ट नंबर थर्ड के साथ आपके लिए आएंगे और टोटल हम दस पार्ट में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं आप सभी के साथ में वन थाउजेंड क्वेश्चन को। तो सभी पार्ट आपको यहाँ पर लगाने हैं, अपना फीडबैक भी देना है और जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ उनका आंसर्स भी आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। अब टेस्ट का क्वेश्चन है कि किस ऑपरेशन के दौरान में आ, किस आंदोलन के दौरान में ऑपरेशन जीरो आर ये चलाया गया था, तो इसका आंसर आप मुझे बताओगे। सेकंड है आपका कि बहिष्कृत भारत नामक पुस्तक के लेखक ये कौन है या फिर प्रकाशन किसने किया, इसका भी आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। इसके अलावा पीडीएफ मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, Polity की पीडीएफ है, करंट अफेयर की पीडीएफ है और इसमें मंथली करंट अफेयर आपको देखने के लिए मिलेगा, जिनको आप परचेस कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इन सभी की मिल जाएगी। इसके अलावा डेली सुबह अदिति मैम आपके लिए क्लासेस लेती हैं करंट अफेयर की, इनको आप चेकआउट कर सकते हैं। करंट अफेयर की पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप, जो कि है आपका Current Affairs By Ravi के नाम से, ठीक है। इसके अलावा हमारा मोबाइल एप्लीकेशन ऐप है जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं, जिसका नाम है Ravi Study IQ GK, जहाँ पर आपको डेली क्विजेस देखने के लिए मिलेगा करंट अफेयर का। और पीडीएफ की वेबसाइट कुछ ऐसी है Ravi books P D F dot com की, जहाँ पर आपको सभी ई बुक्स की जो पीडीएफ है वो आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। जाकर आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day, wish you all the very best for your exams.